Hey guys, welcome back to our channel the wheel of fortune 709 tarot। आप सभी लोगों को मेरा नमस्कार। ओम मणि पद्मे हम, ओम साई राम, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हूँ सुरभि, आपकी सुरभि आ गई हूँ फिर से आप लोगों के लिए एक और नया pick a card and pick a group reading लेकर। और आज की रीडिंग का जो टॉपिक है आप लोगों ने देख ही लिया होगा थंबनेल में। टॉपिक कुछ इस तरीके से है कि जिनके बारे में आप सोच रहे हो उनकी करंट फीलिंग्स आपको लेकर क्या है और क्या उनके साथ में आपका कोई फ्यूचर है एंड uh, उनके इंटेंशंस क्या हैं आपको लेकर। सो, ये रीडिंग रहेगी, डिटेल्ड रीडिंग रहेगी। सो, काफ़ी कुछ हम देखेंगे आज की रीडिंग में। अब क्योंकि ये पिक अ कार्ड रीडिंग है तो कार्ड्स मैं आपके सामने रखूंगी। यहाँ पर कुछ तीन कार्ड्स रहेंगे जिनमें से एक या दो आपको सिलेक्ट करने हैं। अगर आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज्ड रहते हो तो तीनों का रीडिंग देख सकते हो, जो भी आपसे रेजोनेट करे। नहीं तो ग्रुप सिलेक्शन का भी एक ऑप्शन है, तो वहाँ पर आपको नेम के इनिशियल्स मिल जाएंगे। तो जिनके भी बारे में आप सोच रहे हो उनके नेम इनिशियल्स आपने पिक करने हैं। आई I mean mean, उसके आधार पर आपको एक ग्रुप सिलेक्ट करना है और फिर आपको ये रीडिंग देखनी है। ओके, प्लेजर, ये पहला आपके लिए कार्ड आया है। दूसरा है यहाँ पर लीडरशिप और तीसरा देख लेते हैं क्या है, एम्ब्रेसिंग। So these are your cards. मैं आपको पास से दिखा देती हूँ, आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या वीडियो पॉज कर सकते हैं अगर आपको समय थोड़ा ज़्यादा लगता है कोई भी एक ऑप्शन चूज करने में। ओके, ऑलराइट, जनरल रीडिंग है गाइस। जनरल रीडिंग के जैसे आपने इसको देखना है। ये एक Timeless reading है, आप इसको कभी भी देख सकते हैं। genderless reading है, इसको कोई भी देख सकता है। डजेंट मैटर कि आप किस जेंडर कैटेगरी में आते हो। और सबसे इंपॉर्टेंट बात वो ये कि 709 tarot फैमिली जो हमारी है, यहाँ पर धर्म और जाति को लेकर ज़रा भी भेदभाव नहीं होता है। तो आप किसी भी धर्म या जाति के हैं, बिल्कुल भी फर्क नहीं पड़ता है। आप आराम से रीडिंग्स देख सकते हैं, गाइडेंस ले सकते हैं। इसके अलावा कोई जानकारी आपको चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन चेक करें, वहां पर आपको मेल आईडी दिख जाएगा, इंस्टाग्राम का लिंक दिख जाएगा, हमारे वेबसाइट का जो लिंक है वो भी मैंने वहां पर शेयर किया हुआ है, तो आप हमारा वेबसाइट विजिट कर सकते हो। Paid person readings, free tarot card readings या फिर क्रिस्टल्स के बारे में आपको कुछ जानना है तो वेबसाइट पर आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। ओके, तो चलिए रीडिंग अब हम शुरू करेंगे। देखते हैं कि जिनके बारे में आप सोच रहे हो वो अभी आपके बारे में क्या सोच रहे हैं और उनके इंटेंशंस क्या हैं आपको लेकर, क्या उनके साथ में आपका फ्यूचर है या नहीं है। ओके, चलिए ऑल द बेस्ट।
Hey guys, तो अगर आपने सिलेक्ट किया है ये वाला card, card number one and group number one, तो चलिए देख लेते हैं जिनके बारे में भी आप सोच रहे हो उनकी करंट Feelings एंड थॉट्स आपको लेकर क्या है, प्लस उनका इंटेंशन आपको लेकर क्या है, एंड क्या उनके साथ में आपका कोई फ्यूचर बनता है। Okay, alright, strength, queen of cups, the fool. Okay, hmm, तो जिनके लिए भी आप लोग ये रीडिंग देख रहे हैं, हो सकता है कि वो फायर साइन के हों, फायर साइन में भी लियो हो सकता है, नहीं तो वाटर साइन के हो सकते हैं, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसिस, लिब्रा भी हो सकता है उनकी राशि हो, या आपकी राशियां ये हो सकती हैं। ओके ओके, ऑलराइट। देखिए, आप जिनके भी बारे में सोच रहे हो, जिनके लिए रीडिंग देख रहे हो, अगर मैं उनकी करंट Feelings की बात करूं तो करंट Feelings में ऐसा है कि ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल ये करंट फीलिंग्स नहीं आई हैं यहाँ पर निकलकर, ये आपकी जो इमेज बनी हुई है ना उनके मन में, वो इमेज यहाँ पर निकल कर आई है। तो इसका मतलब ये है कि इनकी फीलिंग्स जब से आप मिले हो तब से लेकर अब तक एक जैसी ही है, बदलाव नहीं होता इनकी फीलिंग्स में, ठीक है। सो जब ये आपसे मिले थे ना उस वक्त आप इनको एक ऐसे इंसान लगे थे जो कि काफ़ी स्टेबल है मेंटली एंड इमोशनली एंड अब अब बहुत मजबूत इनको लगे देखने में। ऐसा लगा कि you know ये लड़की कुछ भी कर सकती है, इसके लिए कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है, या ये लड़का, ये तो जैसे हम मूवीज में देखते हैं ना सुपर हीरोज, कुछ उस तरीके से, तो एक वो इमेज बनी थी। आप चाहे कोई ऐसा इंसिडेंट हुआ हो आ, या फिर यूँ ही आपके बात करने का तरीका ऐसा था या आपका ऑरा ऐसा है। कुछ लोग ऐसे होते हैं, जैसे अगर आपका डेस्टिनी नंबर वन है या आपका जो बर्थ डेट है वो कहीं ना कहीं वन रहता है, जैसे उन्नीस हो गया, दस हो गया, वन ही हो गया, सीधा एक ही हो गया, तो वन अगर आता है, सन का प्रभाव आप पर रहता है बहुत ही ज़्यादा। तो आप एक ऐसे व्यक्ति हो कि किसी के भी सामने आप जाओगे और दो बातें करोगे ना, उतने में ही सामने वाला बहुत ज़्यादा आपसे अट्रैक्टेड हो जाएगा। ओके, ऐसा है। एंड that's why ऐसे बोलते हैं कि जिनकी कुंडली में सन का प्रभाव अच्छा रहता है, ज़्यादा रहता है, तो ऐसे लोग दूसरों को ना अपने कंट्रोल में रख पाते हैं। ऐसा नहीं है कि वो हिटलर बनते हैं, लेकिन क्योंकि वो इतने प्रभावशाली होते हैं, लोग उनके अंडर रहना चाहते हैं, उनको अच्छा लगता है, ऐसा हो जाता है। तो आपकी पर्सनालिटी कुछ वैसी ही है, मतलब कि आप ना एक कंप्लीट पैकेज हो। आपको जहां पर स्ट्रिक्ट रहना है आप रहते हो, जहां पर आपको बहुत प्यारा रहना है आप प्यारे बन जाते हो। जैसे अगर आपके सामने बच्चे आएंगे तो आप माँ बन जाते हो या पिता बन जाते हो। ऑफिस में हो या वर्क प्लेस पर हो तो एक बॉसी नेचर होना ज़रूरी होता है, तो वो आ जाता है आपके अंदर। तो वो चीज़ उनको पहली ही बार में महसूस हुआ और वही फीलिंग अभी तक है, वो चेंज नहीं हुई है। आप बहुत ज़्यादा क्रिएटिव हो एंड बहुत इंटेलिजेंट हो और जितना टैलेंट, जितनी क्रिएटिविटी ऊपर से दिखती है उससे कहीं ज़्यादा अंदर है वो आपके। आई I mean mean, इनको लगता है कि आपने अंदर बहुत कुछ छिपा के रखा है, बहुत मिस्टीरियस टाइप हो। जैसे कि मान लीजिए कि आपको सिंगिंग आता है और वो आपने बताया, लेकिन आपको डांसिंग भी आता है, वो आपने नहीं बताया, फिर एक दिन वो कला सामने निकल कर आई, राइट? तो इनको लगता है कि आप ना एक काइंड ऑफ एक सरप्राइज बॉक्स हो जिसके अंदर से पता नहीं क्या निकलेगा, और इसलिए आप काफी इंटरेस्टिंग लगते हो उनको, शुरू से लगते हो और अभी तक लगते हो। ओके, और वो कई बार ये सोचते हैं कि आखिर क्या राज है आ, इस बंदे का या बंदी का ऐसे होने का, मतलब क्या क्या सीक्रेट, क्या करती है ये, क्या करता है ये ऐसा। हो सकता है कि आपको चार से पांच भाषाएं बोलनी आती हो, या तो बहुत अच्छे से आता होगा या फिर टूटा फूटा आता होगा, लेकिन इतना आता है कि आप कम्युनिकेट कर सकें डिफरेंट डिफरेंट स्टेट के लोगों से या कंट्री के लोगों से। और ये चीज़ उनको बहुत प्रभावित करती है कि ये कैसे इतनी जल्दी सीख सकती है, सीख सकता है। तो आप एक ऐसे व्यक्ति लगते हो उनको, और ये फीलिंग जैसे कि मैंने कहा कि शुरुआत से है और अभी तक है। आपकी एक इमेज बनी हुई है जो कि चेंज नहीं होती, चाहे आप दोनों के बीच में कुछ भी हुआ हो। बट अगर कोई उनसे पूछेगा कि भाई ये बंदी या बंदा कैसा है, तो वो इसी तरीके से आपको एक्सप्लेन करेंगे कि ये ऐसा व्यक्ति है, you know. And अगर आप इस व्यक्ति से जुड़ते हो, आपका सिर्फ फायदा होगा, नुकसान हो ही नहीं सकता। सो, अभी भी फीलिंग वही है, पहले भी थी और अभी भी है। आपको ये बहुत ही ज़्यादा पावरफुल देखते हैं और ये देख रहे हैं कि किस तरीके से आप ग्रो कर रहे हो हर दिन, हर दिन को आप यूटिलाइज कर रहे हो, हर दिन कुछ बेहतर करने की कोशिश कर रहे हो, और आपकी कोशिश नाकाम भी नहीं होती, लक भी कहीं ना कहीं आपका साथ देता है। कोई एनर्जी है जो आपके अराउंड रहती है और आपको हर समय गाइड करती रहती है, जिसकी वजह से आप कोई भी रिस्क लेते हो तो उसमें भी आपका काम बन जाता है। पीपल लव यू, ये ऐसे देखते हैं। ओके, तो किसी सेलिब्रिटी से कम नहीं देखते ये आपको, और उनकी फीलिंग अभी आपको लेकर वही है। अगर मैं इंटेंशन की बात करूं कि इनकी इंटेंशन क्या है आपको लेकर, ये आपसे कनेक्टेड रहना चाहते हैं किसी भी तरीके से।
ओके, अगर आपके साथ में कोई रिश्ता बनता है अच्छी बात है, मतलब Love Connection. और अगर फ्रेंडशिप का रिश्ता बनता है तब भी अच्छा है। अगर फ्रेंडशिप भी नहीं है, आप सिर्फ इनको अपनी, अ, you know friendship, अ, जो फ्रेंड्स की लिस्ट आप बनाते हो कि इतने लोगों से मैंने फ्रेंडशिप करी है, उस लिस्ट में भी अगर इनका नाम है तो भी इनके लिए काफी है। ये कैसे भी करके आपसे कनेक्टेड रहना चाहते हैं, इंटेंशन ये है, ठीक है, क्योंकि इनको बहुत कुछ आपसे सीखने को मिलता है। आप एक ऐसे व्यक्ति हो जो इनको प्रेरणा देता है कुछ भी नया करने के लिए। जैसे हम बुक्स पढ़ते हैं ना बहुत से लोगों की, लाइक हम लो फील करते हैं तो भाई इनकी बुक पढ़ लो, अ, हम मोटिवेट हो जाएँगे, उनका जो है, अ, बायोग्राफी पढ़ लो तो हमें मोटिवेशन मिलेगा। तो आप वही हो, आप एक, एक पावर हाउस हो जहाँ से इनको पावर मिलता है। और जब ये काफ़ी लो फील कर रहे होते हैं या इनको क्लैरिटी नहीं होती तो वो क्लैरिटी आपसे इनको मिलती है, वो ताकत आपसे इनको मिलती है, ऐसा है। Okay, king of pentacles, the moon, king of cups, eight of swords, the emperor. आपका फैमिली बैकग्राउंड काफ़ी अच्छा है और ये चीज़ ये जानते हैं, एंड, uh, that's why इनका जो इंटेंशन है वो कनेक्ट रहने का है, उससे आगे ये सोच नहीं पा रहे। हालाँकि मन में कहीं ये इच्छा है कि आपके साथ में, uh, इनका एक, uh, स्टेबल कनेक्शन बने एंड then शादी हो, ऐसा ये सोचते हैं, मतलब दिमाग के किसी कोने में ये चीज़ है। लेकिन अगेन इनको, क्योंकि इसके साथ में ही मून आ गया है, तो इनको ऐसा लगता है कि न, ये हो नहीं सकता, जमीन और आसमान का कभी मिलन नहीं होता, तो वो वाला कहीं ना कहीं वो वाले थॉट्स हैं इनके। तो चाहते हैं ये आपके साथ में एज अ हस्बैंड या वाइफ बन के रहना, मतलब शादी चाहते हैं, लेकिन then इनको लगता है कि संभव ही नहीं है, असंभव है ये। लगाव है आपसे, no doubt, king of cups आया है तो प्यार करते हैं, लेकिन फ्यूचर को लेकर कोई क्लैरिटी नहीं है। आ, यहाँ पर मैं ये भी देख पा रही हूँ कि अगर आपके फादर, आ, के हाथों में ये डिसीजन है कि आपके साथ में कौन आगे आ, रहना चाहिए, आई I mean mean, आपकी शादी किससे होनी चाहिए, तो इनको लगता है आपके फादर को ये कभी कन्विंस नहीं कर पाएंगे, क्योंकि वही है ना, आप इतने पावरफुल हो, मतलब आपके फादर उतने ही ज़्यादा पावरफुल, आपसे भी ज़्यादा पावरफुल हैं। आई I mean mean, आप उनके जैसे हो ना, आपके फादर के जैसे, या हो सकता है आपके मॉम हो, कह नहीं सकते। मैस्कुलिन एनर्जी है यहाँ पर, तो समटाइम्स मेल में भी होती है, फीमेल में भी उभर कर आ जाती है, ऐसा होता ही है, क्योंकि दोनों ही एनर्जीज हमारे अंदर रहती है, अब कौन सी उभर कर आए। तो अगर आपके मम्मा है ये, तो इनको वही है कि ये जो डिफिकल्टीज आएंगी या आपके पेरेंट्स जो सवाल पूछेंगे उनके जवाब हो सकता है ये ना दे पाए। सो कहीं ना कहीं खुद को उतना काबिल नहीं मानते, ऐसा है। तो ये सब कुछ है, ये सब कुछ चलता है इनके माइंड में। अब अगर मैं बात करूं कि क्या आपकी और उनकी शादी होगी, फ्यूचर है, तो अभी तो नहीं दिखता, ठीक है, बट ये एनर्जी चेंज हो सकती है। अगर बिल्कुल ऐसे कार्ड्स आते, आई मीन कुछ कॉम्बिनेशन होता है कि संभव नहीं है फ्यूचर में भी, तो मैं आपको बता देती कि फ्यूचर में भी कुछ नहीं है, सो इसके लिए कुछ कोशिश मत करो या एक्सपेक्ट मत करो, बट अभी ऐसा नहीं है। इनमें थोड़ी सी अगर हिम्मत आ जाती है तो चीज़ें एग्जैक्टली एक्शन का यहाँ पर कार्ड आया है, अगर थोड़ी सी हिम्मत इनके अंदर आ जाती है और ये थोड़ा बात करते हैं, खुलकर एक्शन लेते हैं, तो चीज़ें बन सकती हैं। एक्चुअली ये आपको जिस तरीके से देख रहे हैं, आप शायद खुद को उस तरीके से नहीं देखते हो या दूसरों के लिए देखते हो। आपका सोचना ऐसा हो सकता है कि हाँ मैं ऐसी हूँ या मैं ऐसा हूँ दूसरों के लिए, आपके लिए नहीं, बट वो चीज़ उनको समझ नहीं आ रही। उनको लग रहा है कि आप ऐसे ही हो और सभी के लिए हो, तो थोड़ा सा डर तो है अंदर। डोर टू स्पिरिट, पेशेंस। देखिए फ्यूचर इनके साथ बन सकता है, लेकिन वही है, आपको धैर्य रखना होगा। अगर आप क्विकली यहाँ पर कुछ चाहते हो तो प्रॉब्लम हो सकती है। <laughs> टाइम लगेगा अगर आप चाहते हो इनके साथ में फ्यूचर बनाना तो। ओके, फ्यूचर के चांसेस हैं, बट अभी तो नहीं। अगर आप मुझसे पूछे कि कितना टाइम लगेगा, तो टाइम के लिए देखिए जून में और जुलाई में चांसेस हैं कि कुछ चीजें, कुछ चीजों में कुछ हलचल हो, आगे बढ़े, चीजें क्लैरिटी मिले या ये आपसे खुलकर बात करें, इसके चांसेस हैं जून जुलाई अगस्त तक। ओके, अब इस दौरान आपका रिस्पॉन्स जो भी रहेगा वैसी सिचुएशन आगे बनेगी, ठीक है ना। अब आप देखो आपको क्या करना है इसमें। <laughs> <laughs> ओके ऑल राइट गाइस, तो ये थी आपकी रीडिंग। आई होप कि आपको पसंद आई हो। अगर पसंद आई है तो लाइक ज़रूर करें एंड, uh, मुझे बताएं भी कितना आपसे रेजोनेट किया, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much, love you all, bye bye. Hi guys, तो अगर आपने सिलेक्ट किया है ये वाला कार्ड तो चलिए देख लेते हैं कि क्या कुछ निकल कर आता है आप लोगों के लिए जिनके बारे में आप सोच रहे हो, उनकी करंट Feelings आपको लेकर क्या है। All right, Five of Swords, Two of Swords, Seven of Swords, King of Swords. Okay, Page of Cups, Knight of Cups, Four of Swords, बाप रे, Death, Ten of Swords. <laughs> Okay. <clears throat> Bottom of the deck, High Priestess. तो जिनके लिए आप ये रीडिंग देख रहे हैं, हो सकता है कि उनकी राशि हो Libra, Gemini, Aquarius, Scorpion energy भी है यहाँ पर, और मीन राशि भी हो सकती है। सो, क्या है करंट Feelings, intentions, future?
ओके, तो जिनके लिए आप ये रीडिंग देख रहे हो इनके साथ में कनेक्शन आपका एंड हो चुका है। और यहाँ पर टाइम की अगर मैं बात करूं तो कुछ लोगों के लिए मुझे लग रहा है 21 में, 2021 में शायद एंड हुआ है, 21-22 में। एंड, uh, इनकी तरफ से ही हुआ है, इन्होंने ही किया है, आपकी तरफ से तो मुझे नहीं लग रहा। इन्होंने आपको अटका के रखा, क्लैरिटी दी नहीं, और उसके बाद फिर ये निकल लिए। अच्छा, बहुत से लोगों के लिए मुझे ऐसा लग रहा है कि ये मैरिड है क्या? अगर मैरिड नहीं है तो इन्होंने मैरिज का बोल के ये कनेक्शन तोड़ा, चीज़ें इनकी तरफ से ख़त्म हुई हैं, वो तो क्लियरली दिख रहा है। एंड, uh, जैसे ही इन्होंने चीज़ें ख़त्म करी, आप आगे बढ़े। आगे बढ़े नहीं कहूँगी क्योंकि अटके तो आप हो, दैट्स वाई आप रीडिंग देख रहे हो। आगे बढ़े से मेरा मतलब है इनको कांटेक्ट करना आपने बंद कर दिया। इनका नेचर अगर मैं देखूं, मतलब पिछला जो भी देख रही हूं, तो मुझे ऐसा लग रहा है ये उन, उन व्यक्तियों में से हैं जिनको ना आप मैसेज करो और रिप्लाई नहीं आता, 2-3 घंटे या 2-3 दिन, कॉल करो तो पिक नहीं करेंगे, you know. And अगर आप पूछते हो कि भाई कोई और है आपकी लाइफ में तो बताएंगे भी नहीं, ये उनमें से हैं। बातें छिपाने वाले, झूठ बोलने वाले उन लोगों में से हैं, मैनिपुलेट करने वाले। तो पहले जब आपको क्लैरिटी नहीं थी और ये कहीं ना कहीं थे ही आपकी लाइफ में, मतलब थे भी और नहीं भी थे, आपको मैसेज या कॉल नहीं कर रहे हैं, रिप्लाई भी नहीं कर रहे हैं, लेकिन आपको, अ, अपने आपका नंबर अपने फ़ोन में सेव करके रखा है, तो स्टेटस वगैरह डालते हैं, अ, जो कि हो सकता है आपसे आपको लगता हो कनेक्टेड है, लगता था कि कनेक्टेड है, एंड आपके स्टेटस वगैरह देखते होंगे तो वो एक रहता है ना कि चीज़ें लिंक्ड हैं, बात नहीं हो रही लेकिन मन ही मन में लग रहा है कि कनेक्शन है, मतलब वो समझता है या समझती है और मैं समझ रहा हूँ या समझ रही हूँ, ऐसा चल रहा है। तो ये था, एंड then इन्होंने पूरी तरीके से एंड किया। तो उस वक्त तो आप मैसेजेस करते रहते थे अपने ईगो को साइड में रखे कि ठीक है कोई नहीं, नहीं वो बात कर रहा है या कर रही है, बट मैं मैसेज कर लूंगी या कर लूंगा ऐसा। लेकिन जैसे इन्होंने ख़त्म किया उसके बाद आपने पलट के भी नहीं देखा, क्योंकि अब बात सेल्फ रिस्पेक्ट की आ जाती है। और अगर इनकी शादी वगैरह हुई है तब तो बिल्कुल आपका वही था कि अब, अब तो कोई मतलब ही नहीं रखना है, चीज़ें ख़त्म है।
मतलब अगर अब अगर मैं वापस गई या गया तो ये तो बहुत ही नीचता हो जाएगी, तो मुझे तो नहीं कनेक्ट करना है। तकलीफ आपको बहुत हुई, अभी भी है, अभी और सारी चीज़ों में भी आप इन्वॉल्व हो, अपना फ्यूचर बना रहे हो, career का सोच रहे हो, बट समटाइम्स इनकी याद आपको आने लग जाती होगी और आपको बहुत तकलीफ होती होगी कि ऐसा मेरे साथ क्यों हुआ या इन्होंने ऐसा कैसे कर दिया। और अभी भी आपके मन में ये सवाल रहते होंगे कि, कि क्यों कर दिया, मतलब ये ऐसे नहीं हो सकते, कुछ और रीज़न है, कोई और रीज़न है, कुछ किसी और ने कुछ कहा होगा, ऐसा आपको लगता रहता होगा। फिर आप सोचते होगे नहीं किसी कोई और रीज़न नहीं है, इन्हीं की वजह से सब कुछ हुआ, इन्हीं का नेचर ऐसा था। तो कुछ ऐसा रहा है आप दोनों के बीच में। सो, अभी करंट फीलिंग्स क्या है, इनको ना बात करनी है आपसे, ठीक है, इनको बात करनी है। और इनको ये लग रहा है कि अगर ये आपके पास आते हैं तो आप रिप्लाई इनको नहीं करोगे, आप आप आगे निकल चुके हो, ऐसा। इनको कोई आइडिया नहीं है कि आपकी लाइफ में क्या चल रहा है। अच्छा, ये इतना क्यों सोच रहे हैं, क्यों वापस आना चाहते हैं, देख लेती हूँ। ये आपको स्पाई करते हैं, पता? ये करते हैं आपको spy. Okay, Hierophant, Fool, Six of Wands, Wheel of Fortune. इनको बहुत अकेलापन महसूस हो रहा है और इसलिए वापस आना चाहते हैं क्योंकि अब इनको कमिटमेंट देना है या इनको शादी करनी है, कुछ ऐसा है। ओके, <laughs> ये है रीजन। ये आपको बहुत मिस कर रहे हैं, इनको कमी महसूस हो रही है आपकी। सो हम्म सो यही है इंटेंशन, वही है, शादी करने का है, कमिटमेंट देने का है, लेकिन पहले ये बात करना चाहते हैं। इनका ये है कि बातचीत हो, आपके बारे में पता चले क्या चल रहा है, आपके मन में अभी भी इनके लिए जगह है या फिर नहीं है, ऐसा। एंड then जैसे जैसे चीज़ें आगे बढ़ेंगी फिर ये कमिटमेंट की बात करेंगे। अगर ये मैरिड हैं उसके बाद भी इनको आपके साथ आगे बढ़ना है और ये एक बड़ा रिस्क है। सो, बिल्कुल अगर ये मैरिड है तो बहुत बड़ा रिस्क है। तो ये जानना चाहते हैं कि आपके माइंड में क्या है इनके लिए। अगर आपकी तरफ से ग्रीन फ्लैग इनको दिखता है then ये अपनी शादी तोड़ने का सोच सकते हैं। ओके, और <clears throat> अगर ऐसा कुछ भी नहीं है, शादी वगैरह नहीं है, तो ईगो की बात है, ऐसा है। सो, ये आना चाहते हैं, बात करना चाहते हैं, फीलिंग वही है, अकेला महसूस कर रहे हैं, इनको लग रहा है कि आपके अलावा और कोई इनको देख नहीं सकता। सो, आकर बात करना है, चीज़ें डिस्कस करनी है, फ्रेंडशिप करनी है, फिर धीरे से आपको डेट करना है, कमिटमेंट की बात करनी है, शादी की बात करनी है, क्योंकि इनको लगता है कि आप बहुत भाग्यशाली हो और आप एक ऐसे इंसान हो कि किसी के जीवन से आप जुड़ोगे ना तो उनका भी भाग्य खुलेगा। ऐसा है यहाँ पर। हो सकता है कि अभी आप एक यूट्यूबर हो या व्लॉग्स बनाते हो या कुछ भी आप ऐसा कर रहे हो जिसकी वजह से दुनिया के सामने हो, नेम एंड फेम बहुत मिल रहा है आपको और ये सब देखते हैं, तो वो एक डर रहता है ना अंदर कि अरे यार ये तो बहुत आगे निकल चुका है या निकल चुकी है, पता नहीं ना मुझे भाव देगी या नहीं। Women holding a heart, okay, strategy, community, number seven, rest and rejuvenation. ये अपने फ्रेंड्स के जरिए आपसे कनेक्ट होने की कोशिश करेंगे गाइस आने वाले तीन से चार महीनों में। अभी आप देख लो आपको क्या करना है। ओके, फ्यूचर की अगर आप बात करो कि मन में सवाल हो कि इनके साथ में फ्यूचर है या फिर नहीं, it's up to you. अगर आप चाहेंगे तो हाँ, नहीं चाहेंगे तो ना। आपको दिखा देती हूँ कार्ड्स। यहाँ पर फाइव ऑफ पेंटिकल्स है, queen of swords and ten of cups है। तो ये आप पर है। अगर आप पास्ट को याद करते हुए डिसीजन लेते हो, आपको लगता है कि नहीं इनके साथ आगे नहीं बढ़ना है तो कुछ नहीं। अगर आप पास्ट को पीछे छोड़कर आगे बढ़ते हो और इनके साथ में फ्यूचर बनाने का सोचते हो तो टेन ऑफ कप्स है गाइस। लेकिन वही है कि ये वाला कार्ड बीच में है, तो आप पर है कि आप क्या करोगे। पूरी तरीके से फैसला आप पर है गाइस, यूनिवर्स ने आप पर छोड़ा हुआ है। ये तो पूरी प्लानिंग करेंगे अपने फ्रेंड्स के थ्रू आपसे कनेक्ट होने की, और जैसे इनको क्लैरिटी मिलेगी कि आप अगर आपकी लाइफ में कोई और नहीं है तो ये बहुत खुश हो जाएंगे और उसके बाद ये आपसे खुलकर बात करेंगे। ऐसा होगा क्योंकि इनको लगता है आप एक ऐसे इंसान हो जो इनको हर कंडीशन में प्यार करोगे। ऐसा है, ठीक है। तो आप देखो आपको क्या करना है, तीन से चार महीने के बाद इनका आना होगा। ऑलराइट गाइस, तो ये थी आपकी रीडिंग। I hope कि आपको पसंद आई हो। अगर पसंद आई तो लाइक जरूर करें, रेजोनेट करी हो तो मुझे जरूर बताएं, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching the video. Take care, love you, bye bye. Hi guys, तो अगर आपने सिलेक्ट किया है ये वाला कार्ड एंड ग्रुप नंबर थ्री, तो चलिए देख लेते हैं जिनके बारे में आप सोच रहे हो उनकी करंट फीलिंग्स आपको लेकर क्या है, इंटेंशंस क्या है, फ्यूचर क्या हो सकता है। Let's see.
Four of Wands, Ten of Pentacles, the Emperor, okay, Death, Ten of Swords, Queen of Pentacles, Page of Swords, Six of Swords, Ace of Pentacles. Okay, no doubt इनको आपसे शादी करनी है, बहुत पसंद करते हैं आपको और जल्दी से जल्दी, जल्दी से जल्दी शादी करना चाहते हैं, ठीक है। लेकिन इनको ऐसा लग रहा है कि आ, आप आगे नहीं बढ़ोगे या फिर आप आगे नहीं बढ़ रहे हो। अगर ये रीडिंग वो लोग देख रहे हैं जो कमिटेड हैं और आप दोनों के बीच में कुछ कहा सुनी हो गई है, ऐसा कुछ है <laughs> और आप ये रीडिंग देख रहे हो टू नो कि इनके मन में क्या चल रहा है, क्योंकि आप सामने से पूछ नहीं सकते, झगड़ा हो गया है, तो उनको ऐसा लग रहा है कि आप कुछ प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रहे हो, इसकी वजह से कनेक्शन आगे नहीं बढ़ पा रहा। ओके, आपके नेचर की वजह से, आपके, आप शायद मन की बहुत सुनते हो, इसलिए ऐसा है यहाँ पर, उनको ऐसा लग रहा है, ठीक है, तो ये आगे नहीं बढ़ पा रहा। और अगर ऐसा कुछ भी नहीं, आप अपने क्रश के लिए रीडिंग देख रहे हो, तो उनको ऐसा लगता है कि उनको आपसे शादी करनी है, लेकिन क्या आप टिकोगे, ऐसा उनको महसूस हो रहा है। अब क्यों ऐसा है? आ, इसलिए ऐसा है क्योंकि उनको लगता है कि आप एक ऐसे इंसान हो जिस पर बहुत, जिन पर बहुत सारी जिम्मेदारियां हैं। हो सकता है आप अपनी फैमिली के प्रोवाइडर हो, आप ही सारा देख रेख करते हो, आपसे छोटे भाई बहन हैं या आप पर आपके माँ बाप की जिम्मेदारी है, स-, सब कुछ आप ही देख रहे हो, आप ही कर रहे हो। तो ऐसे में ना, एंड आपकी एज भी काफी हो गई है, उनकी भी एज है, आपकी भी एज काफी हो गई है, तो एक ना एक एज के बाद, जैसे अगर आप थर्टी का एज निकाल चुके हो या थर्टी के ही हो, तो इस एज में ना ऐसा हो जाता है कि लोग थोड़ा कम कॉम्प्रोमाइज करना चाहते हैं। उनको लगता है कि देखो एज तो, क्योंकि घर वाले बोलते रहते हैं कि अरे अब तो एज निकल गई, अरे अब तो एज निकल गई, तो कुछ मन में ऐसी बातें हो जाती है कि एज तो निकल ही गई है, अब शादी करेंगे तो हम अब थोड़ा अपनी मर्जी से ही करेंगे, मतलब ऐसा नहीं है कि कोई अगर हमें बोले कॉम्प्रोमाइज करने के लिए तो हम सब कुछ कॉम्प्रोमाइज कर दें, राइट। अभी हमें अपने हिसाब से देखना है, स्पेशली उन लोगों के लिए है जो कि इंडिपेंडेंट हो जाते हैं, राइट, फाइनेंशियली स्टेबल हो जाते हैं, तो उनको लगता है कि अगर नहीं भी हुई शादी तो कोई बात नहीं, लेकिन शादी उसी से करेंगे जो कि हमारी कंडीशंस सुने, राइट। तो वो चीज़ है। अब इनको लगता है कि आप एक ऐसे व्यक्ति हो जो कि आत्मनिर्भर हो, फाइनेंशियली स्टेबल हो और आप पर जिम्मेदारियां भी बहुत हैं। अब ऐसे में अगर आपके साथ ये आगे बढ़ते हैं और अभी आप आगे बढ़ भी जाओगे क्योंकि आप उनको लगता है कि आप इनको पसंद करते हो, ठीक है। क्यों लगता है वो आपको पता होगा, आपने बताया होगा, हिंट हिंट्स दिए होंगे या नहीं दिए हों तो उनकी इंट्यूशन अच्छी है, तो उनको पता है कि आप उनको पसंद करते हो, तो आप हाँ बोल सकते हो। लेकिन जैसे जैसे कनेक्शन आगे बढ़ेगा, ऐसा तो नहीं कि आप उनको आगे चलकर रिजेक्ट कर दो या फिर अपनी जो जिम्मेदारियां हैं उनको प्रायोरिटी दो और इस कनेक्शन को पीछे छोड़ दो, ठीक है। ऐसा उनके मन में ख्याल आता है आपको लेकर। तो अभी हाल फिलहाल में वो यही सोच रहे हैं, उनको लगता है कि वो आपके घर आए, आपके पेरेंट्स से बात करें, शादी वादी की बात हो, जल्दी से शादी हो, लेकिन एक अंदर डर भी है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि आगे चलकर ये मूव ऑन कर लें, मतलब मुझे छोड़कर आगे निकल लें, ऐसा। Knight of Wands, Six of Wands, Queen of Swords, Tower. आप काफी ना देखने में या बोलने में लोगों को बहुत स्ट्रिक्ट लगते हो, ऐसा है। मतलब आप एक ऐसे इंसान लगते हो जो झुकने वाला नहीं है। अगर आप फीमेल हो तब तो पक्का ही आपसे रेजोनेट होगा। आप बहुत फेमस हो एंड बहुत पॉपुलर हो, अपनी कंडीशंस पर जीने वाले हो, एक ऐसे व्यक्ति हो जिसने अपनी लाइफ में बहुत कुछ सहा है, बहुत कुछ देखा है। अभी आप ऐसे बन के निकले हो ना आ, कि आपको झुकाना बड़ा मुश्किल है और ये चीज उनको पता है। और शादी में कॉम्प्रोमाइज करना ही पड़ता है कहीं ना कहीं जाकर, तो वही उनको डाउट लगता है कि भाई ये कॉम्प्रोमाइज करेगी या करेगा या नहीं करेगा या करेगी, ऐसा। तो ऐसा ना हो कि कॉम्प्रोमाइज की वजह से रिश्ता टूट जाए, तो शादी से पहले या शादी के बाद, तो वो डर है इनके अंदर। <laughs> कहते हैं ना कि जब घड़ा हम बनाते हैं, मिट्टी का कोई बर्तन बनाते हैं, तो जब तक वो पका नहीं होता है आग में तब तक हम उसकी शेप को चेंज कर सकते हैं। एक बारी अगर उसे आग में पका लिया गया, उसके बाद शेप चेंज करना बहुत मुश्किल है। अगर हम करना भी चाहते हैं कैसे भी करके तो हमें उसे तोड़ना ही पड़ेगा, शेप चेंज नहीं होगी, सीधा तोड़ो, वापस उसे मिट्टी बनाओ और फिर उसका बर्तन बनाने की आप कोशिश कर सकते हो।
आपके लिए वही है। आप एक पक्के बर्तन के, मिट्टी के बर्तन के जैसे हो, मतलब जिसे पका लिया गया। मैंने कहा ना कि बहुत कुछ आपने फेस किया और फिर जो आप निकल कर आए हो ना सामने, तो आप बहुत पक्के लगते हो लोगों को। तो इनको भी वही लगता है कि अगर ये आपको थोड़ा सा चेंज करने की कोशिश करेंगे तो टूटेगा कुछ, शेप नहीं बदलेगी। और आप वो नहीं हो, जैसे हम बोलते हैं ना कि पानी के जैसे बनो, जिस बर्तन में डाला वैसा शेप ले लिया, आप वो नहीं हो। इनको ये पता है आपकी बातों से, आपके एक्शन से, कुछ आपने कहा या किया होगा या सुना होगा इन्होंने, या आपका, आपकी जो पॉपुलैरिटी है उसको देखकर इनको लगता है, या कोई आदत आपकी, ठीक है, इनको पता है कि आप जिद्दी हो, कुछ ऐसा इनको लगता है। सो, यही है। <laughs> प्यार ही आपसे बहुत करते हैं, लेकिन इनको लगता है कि आपके साथ आगे बढ़ते वक्त कहीं ऐसा ना हो कि इनका दिल टूटे। आप एम्बिशियस भी बहुत हो, तो ये चीज़ें कहीं ना कहीं इनको लगता है कि तकलीफ ना दें फ्यूचर में कम्युनिटी। और आप किसी कम्युनिटी से भी जुड़े हो सकते हो, तो वो भी एक रीज़न है। इनको लगता है कि अभी तो सब बहुत अच्छा है, लेकिन फ्यूचर में पता नहीं, एंजाइटी का यहाँ पर कार्ड आ गया, तो चिंतित रहते हैं अपने फ्यूचर को लेकर आपके साथ कि अगर आपके साथ आगे बढ़ेंगे तो फ्यूचर ना खराब हो जाए इनका। प्यार बहुत है, लगाव बहुत है, लेकिन आप जिद्दी हो, आप बिल्कुल बदलना नहीं चाहते, और आपके इस नेचर की वजह से, एंड अगर कोई कम्युनिटी, कोई ग्रुप है उससे आप जुड़े हुए हैं तो उसकी वजह से इनको लगता है कि कहीं सब खत्म ना हो जाए, खुशियां पूरी तरीके से इनकी खत्म ना हो जाए। ओके, तो फ्यूचर इनके साथ है, but again five of wands है, एट ऑफ सोर्ड्स है, which means कि जब तक आप दोनों के बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग्स खत्म नहीं हो जाती तब तक ये जर्नी आगे नहीं बढ़ पाएगी। तो आप दोनों को ना एक वो कहते हैं ना हार्ट टू हार्ट कॉन्वर्सेशन, वो रखने की जरूरत है। एक मीटिंग रखो, बात करो और क्लैरिटी एक दूसरे को दो, तब जाके अगर आप चाहते हो शादी हो तो शादी हो पाएगी। ठीक है, ऐसा है यहाँ पर। देखो वो चाहते हैं शादी करना, वो तैयार है तुरंत आपसे बात करने के लिए, रिश्ता लेकर आने के लिए तैयार हो जाएंगे, लेकिन फिर कहीं अटकेगा जरूर कुछ ना कुछ। अब आप भी इनके साथ जाना चाहते हो, लेकिन उनको इतने अच्छे से नहीं पता, उनको लग रहा है कि वो ज्यादा इंटरेस्टेड हैं, आप नहीं हो, राइट? लेकिन आप भी हो, that's why आप रीडिंग देख रहे हो। तो अगर आप इनके साथ में शादी करना चाहते हो तो थोड़ा तो बिहेवियर आप अपना बदलो और थोड़ा बात करो, वही है ना कि क्लैरिटी दो उनको। क्या पता वो कुछ ज्यादा ही आपको ऐसे समझ रहे हैं कि आप बदलोगे नहीं, कॉम्प्रोमाइज नहीं करोगे, आप टूट जाओगे, ऐसा है नहीं, उनको लग रहा है, तो उनको क्लैरिटी दो। एक हार्ट टू हार्ट, वही मैंने कहा, कॉन्वर्सेशन होनी चाहिए, मीटिंग होनी चाहिए, आप क्लैरिटी दो, उनसे पूछो उनके मन में क्या क्या डाउट है, एंड then चीजें निकल चलेंगी जैसे कि आप चाहते हो वैसे।
ऑलराइट, ओके गाइस, तो ये थी आपकी रीडिंग। आई होप कि आपको पसंद आई हो। अगर पसंद आई तो लाइक ज़रूर करें, रेजोनेट करी हो तो मुझे ज़रूर बताएं, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching the video. Take care, love you, bye bye.